हेलो दोस्तों, क्या आप भी अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को कुछ दिनों के लिए टेम्परेली डीएक्टिवेट करना चाहते हैं? तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैंने आप सभी फ्रेंड को सिखाया कि 2023 में आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को टेम्परेरी डीएक्टिवेट कैसे करेंगे। तो इसके लिए दोस्तों आपने अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक बार आपने आईडी को कंफर्म कर लेना है जिसको आप डीएक्टिवेट करना चाहते हैं। इसके बाद दोस्तों ऊपर की साइड में आपको थ्री लाइन देखने को मिलती हैं, इसी पर दोस्तों आप सभी ने क्लिक करना है। क्लिक करते ही पहले नंबर पर आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी के ऑप्शन देखने को मिल जाएगी, इसी पर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर सबसे लास्ट में आपको पहले हेल्प सेंटर की ऑप्शन देखने को मिलती थी, जहां से दोस्तों आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को टेम्परेरी डीएक्टिवेट करते थे और परमानेंटली डिलीट करते थे। पर अब दोस्तों ये सेटिंग्स चेंज हो चुकी है। अब सभी ने दोस्तों आपने क्या करना है, यहाँ पर अकाउंट सेंटर की पहले नंबर पर ऑप्शन देखने को मिल रही है, इसी पर क्लिक करना है। क्लिक करते दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत सारी ऑप्शन देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर दोस्तों आपने पर्सनल डिटेल्स की जो ऑप्शन देखने को मिल रही है इसको ओपन करना है। ओपन करते दोस्तों सबसे लास्ट में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगी अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल, इसी को आपने ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन देखने को मिल जाएगी डीएक्टिवेशन और डिलीटेशन, इसी वाले ऑप्शन पर दोस्तों आपने क्लिक करना है। क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी इंस्टाग्राम आईडी देखने को मिल जाएगी, इसको आपने क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर डीएक्टिवेट अकाउंट के ऑप्शन आ जाती है, deactivating your account is temporary, यहाँ से आप अपने अकाउंट को टेम्परेरी डीएक्टिवेट कर सकते हैं कुछ दिनों के लिए। साथ ही दोस्तों अगर आप अपने अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं तो दूसरे वाली ऑप्शन से आप अपने अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों डेडिकेट वीडियो मैंने आपके लिए बनाई हुई है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो में हमने अपने अकाउंट को डीएक्टिवेट करना है। डीएक्टिवेट करने के लिए यहाँ पर दोस्तों पहले वाली ऑप्शन को आप सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद दोस्तों कंटिन्यू के नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिल रही है, इस पर आपने क्लिक करना है। क्लिक करते दोस्तों यहाँ पर आपको क्या होगा कि यहाँ से आपका पासवर्ड मांगेगा। जब दोस्तों आपने अपनी आईडी क्रिएट की थी उस टाइम आपने एक पासवर्ड क्रिएट किया होगा जो दोस्तों यहाँ पर आपको डालना होगा। तो हम दोस्तों अपना पासवर्ड डाल लेते हैं। पासवर्ड डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपने कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपसे एक रीज़न मांगता है कि आप अपने इस अकाउंट को क्यों डीएक्टिवेट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको जस्ट नीड अ ब्रेक, यहाँ पर बहुत सारे रीज़न देखने को मिल रहे हैं। किसी भी रीज़न को आप सिलेक्ट कर सकते हैं जो दोस्तों आप जिसके लिए अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को डीएक्टिवेट करना चाहते हैं। इसके बाद दोस्तों सिंपली आपने क्या करना है, कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप नीचे दे सकते हैं सेवन डेज के बाद आपका अकाउंट ऑटोमेटिकली यहाँ पर दोस्तों रिएक्टिवेट हो जाएगा। तो यहाँ पर सेवन डेज का टाइम है जिसके लिए दोस्तों आप अपने अकाउंट को यहाँ पर डीएक्टिवेट कर सकते हैं। इसके बाद सिंपली आपने क्या करना है, कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करते ही यहाँ पर डीएक्टिवेट अकाउंट की ऑप्शन आ चुकी है, आपने डीएक्टिवेट अकाउंट पर क्लिक करना है। डीएक्टिवेट अकाउंट पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर टेम्परेरी आपका अकाउंट यहाँ से डीएक्टिवेट कर दिया जाएगा। सेवन डेज के बाद दोबारा से ये रिएक्टिवेट हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने अकाउंट को यहाँ पर डीएक्टिवेट कर सकते हैं टेम्परेरी कुछ दिनों के लिए।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आपने भी अपना अकाउंट डीएक्टिवेट कर दिया होगा। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर लेना।